तो गाइज windows 10 में अगर हम Shutdown button क्रिएट करना जान जाएं, Restart बटन क्रिएट करना जान जाएं या स्लाइड करके Shutdown करने का ये सब ऑप्शन मिल जाए तो काफ़ी इजी तरीके से हम अपने विंडोज़ को Shutdown कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि आप जब इस पर क्लिक करते हो थोड़ा सा वेट करना होता है, फिर यहाँ पे आप जाते हो, तो ये प्रॉपर एक शॉर्टकट कैसे आप क्रिएट कर सकते हो। मैं shutdown, restart and slide to shutdown तीनों ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, डेस्कटॉप पर कहीं पर भी आप राइट क्लिक करेंगे, न्यू पर आ जाएंगे और यहाँ से शॉर्टकट क्रिएट करेंगे। सबसे पहला शॉर्टकट मैं Shutdown बटन के लिए क्रिएट कर रहा हूँ, जो कि है Shutdown. आपको यहाँ पे सिंपल टाइप करना है shutdown space hyphen S space hyphen T space देना है और जो भी आप टाइम ड्यूरेशन देना चाहें कि आप कितने सेकेंड या टाइम ड्यूरेशन पर उसको Shutdown करना चाहते हैं, तो ज़ीरो करने का मतलब इंस्टेंट Shutdown ये हो जाएगा। अगर आप इस टाइम को बढ़ाएंगे तो ये उतने सेकेंड का टाइम ये लेकर जाएगा। तो फिलहाल ज़ीरो करके जस्ट आपको नेक्स्ट कर देना है। एंड अभी मैं Shutdown नेम से ही ये बनाने वाला हूँ एंड इसका नेम अगर चेंज करना है तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं, फिनिश कर दें। अब यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ रहा है, डोंट वरी, अभी देखिएगा इस पे राइट क्लिक करिए एंड इसका प्रॉपर्टी ओपन करिए। प्रॉपर्टी ओपन करने के बाद जस्ट यहाँ पे चेंज आइकन एंड यहाँ पे चेंज आइकन पे आपको क्लिक करना है। चेंज आइकन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, जस्ट ओके कर लेना है एंड यहाँ से Shutdown बटन जो भी आपको आइकन्स वगैरह कर सकते हैं, ब्राउज करके डिफरेंट डिफरेंट आइकन्स भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, उस हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। तो जस्ट मैं इसको Shutdown आइकन्स अप्लाई कर देता हूँ, ओके। अब देखो ये कितना अच्छा सा Shutdown बटन हो गया। जस्ट इस पर क्लिक करिए एंड इसको पिन टू टास्क बार कर दो और उसके बाद आप इसको चाहो तो डिलीट कर दो। डिलीट करने से कोई डिफरेंस नहीं, यहाँ पे हमारा ये Shutdown बटन है, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा हमारा कंप्यूटर Shutdown हो जाएगा। इसके अलावा Restart बटन के लिए सेम प्रोसेस आपको यूज़ करना है, जैसे शॉर्टकट पे आपको क्रिएट करना है एंड यहाँ पे आपको टाइप करना है shutdown space hyphen R space hyphen T space और जितना भी टाइम ड्यूरेशन का आप Restart देना चाहते हैं। So shutdown space hyphen R space hyphen T space and यहाँ पे ज़ीरो टाइम ड्यूरेशन देकर जस्ट नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पे आप Restart लिख देंगे, okay, restart and just okay. तो एक Restart बटन यहाँ पे रेडी हो जाएगा। इसको भी आप प्रॉपर्टी में आ जाएंगे, इसका आइकन चेंज कर लेंगे एंड जस्ट इसको ओके करेंगे और जो भी आप Restart आइकन सेट करना चाहते हैं आप अपने आइडेंटिफिकेशन पर्पस से उसको आप यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। जैसे आप Restart के लिए मैं ये वाला आइकन सेट कर देता हूँ, वैसे यूएसबी का है, ऐसा।
से सही नहीं है, तो मैं यहाँ से कोई भी अनदर Restart के लिए ले लेता हूँ, जैसे डिस्क के लिए है ना कि बूट वगैरह होगा ऐसे। तो ऐसे मैंने कर दिया, ये इजली यहाँ से हम पहचान जाएंगे और इस पे राइट क्लिक करके हम इसको पिन टू टास्क बार कर देंगे और ये हमारा यहाँ पे आ जाएगा। जस्ट इसको भी डिलीट कर देना। फाइनल एंड सबसे इंटरेस्टिंग सेटिंग कि अगर Slide to Shutdown चाहिए कि ऊपर से आप क्लिक करो और एक Shutdown button, मतलब एक पेज है उसको Slide to Shutdown बोलते हैं। तो राइट क्लिक करें, न्यू पे आ जाएं, शॉर्टकट पे आ जाएं और यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा slide to shutdown dot E X C और जस्ट आप इसको नेक्स्ट करेंगे एंड सेव कर देंगे। फिनिश करने के बाद जस्ट इस पे राइट क्लिक करेंगे एंड आप यहाँ पे प्रॉपर्टी में आ जाएंगे। इसका आइकन्स जो भी आप चेंज करना चाहते हैं कर दें। आप चाहें तो इसका भी आइकन सेम आप रख सकते हैं या कोई अदर आइकन्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब Slide to Shutdown में आ, मुझे चाहिए तो मैं यहाँ पे सर्च जैसा एक आइकन लगा लेता हूँ। आप इंटरनेट से Shutdown का कलर चेंज कर सकते हैं, कलर जैसा कुछ ले लेंगे, जैसे ब्लू ग्रीन सब आता है तो उस हिसाब से आप यूज़ करेंगे। मैं जैसे इस पर क्लिक करूंगा आप देख सकते हो ऊपर से एक स्क्रीन ऐसे आ जाएगा एंड Shutdown के लिए हमारा मशीन रेडी है। बस आपको यहाँ से नीचे की तरफ लेकर आना है और ये आपका मशीन आप क्या हो जाएगा, Shutdown हो जाएगा। एंड जैसे ही आपका मशीन देख रहे हो यहाँ पे डॉट ई एक्स सी वाली फाइल रन हो जाएगी, आपका Shutdown हो जाएगा। ये Slide to Shutdown है। बाकी के तीन भी ऐसे ही काम करेंगे, सॉरी दो जो मैंने अभी बताया। सो video कैसी लगी कमेंट करके बताएं। सो video पसंद आई हो तो लाइक करेंगे एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर आप ऑल बटन पे क्लिक कर लें ताकि जो भी नोटिफिकेशन हमारे चैनल पर नई वीडियोस का और ये सारी चीज़ों का मिलना चाहिए वो सब आपको प्रॉपर मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.